तो स्वागत दोस्तो मैं हूं आपके साथ दर्केटेक निकल जीएंग दोस्तो इस रीडियो में बताऊँगा आपकी इस ब्रगाड़े तो इसको बहुत आसानी से अनलॉक कर सकते हैं तो बहुत इकमाल का और बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाला दोस्तो इसमें आ आने अपने अब आउट फोन पर आने के बाद दोस्तो आपको देखने को मिलने का एक बिल्ड नमबर का उप्शन जी दोस्तो बिल्ड नमबर भी आपको कर लेना है सेवन टैम प्रेस सेवन टैम जैसी प्रेस करेंगे दोस्तो आपका डेवलपर आप्शन आपका डिवाइस देखने को मिल जागा आपके developer option में अब दोस्तों सिम्पलिस से आपको उपर में एक enable or disable option देखने को मिल जागा अगर दोस्तों आपका developer option enable नहीं है तो इसको simple इस enable कर देना है enable करने के बाद दोस्तों नीचे आने पर एक option आपको देखने को मिल जागा OEM करने दोस्तों आपका ओए एम उनलोकिंग का अपको सट थोड़ा से नीचे आने के बाद दोस्तों एक ऑफचन आपको और देखने को मिल लगा USB को जी यहां दोस्तों यह option भी आपको simply से यहां पर से कर लेना है Enable, Enable करने के बाद दोस्तों सेडिंग में थोड़ा नीचे आने के बाद एक option आपको देखने को मिल जगा Enable Wi-Fi Wearables Logging का जी यहां दोस्तों यह option आपको simply से कर लेना है जी यहां दोस्तों आप friend का मंग सकते है फिर family में जो भी आपके पास device रहेगी दोस्तों उस secondary device को आपको मंग लेना है देन दोस्तों उस secondary device में आपका काम आता है उसमें आपको क्या कर लेना है दोस्तों simply से उस device में आपको अपना प्ले इस्टोर ओपन कर लेना है जिया दोस्तों प्ले इस्टोर में कर लेता हूं ओपन करने के बाद दोस्तों यहां आपको सिंप्ली से सर्च कर लेना है बग जैगर जिया दोस्तों बग जैगर मोबाइल ADB, USB, OTG application आपको देखने को मिल जाएगी इस application को दोस्तों आपको कर लेना है अपने device में install जिए दोस्तों यहाँ पर जमें कर ले तो इस application को install install complete हमारा यह देखिए दोस्तों कुछी seconds में हो जाएगा तो यहाँ पर से दोस्तों पूरे तरह किसे इसका install होने का आपको wait कर लेना है install complete होने के बाद दोस्तों से आपको कर लेना है इस application को open open करने के बाद दोस्तों कुछ इस बरकार से आपको interface देखने को मिल जाएगा अब दोस्तों आपको अपने device को OTG cable की मदश से दोने device को एक बार connect कर लेनी है जियां दोस्तों आपको एक OTG cable 15 या फिर 200 रुपे का देखने को मिल जाएगा उसकी मदश से दोस्तों OTG आप जैसी करेक्ट करेंगे आपके secondary device में दोस्तों allow USB debugging का option देखने को मिल जाएगा उसको दोस्तों सिंबले से आपको कर लेना है अब आपको fast boot mode पे चले आना है अपने fire bugs अगर अप्लिकेशन में देन दोस्तों आपको एक option देखने को मिल जाएगा reboot to boot loader का जियां दोस्तों reboot to boot loader पे आपको कर देना है क्लिक अप जैसी करेंगे दोस्तों आपको जो main device ही रहे कि दोस्तों simple आपके fast boot board पे boot हो चुका है अब दोस्तों simple आपकी बात आती है boot loader को unlock करने की जियां दोस्तों boot loader को unlock करने के लिए आपको command यहां पर type कर देना है fast boot space oem unlock जियां दोस्तों fast boot devices आप जैसी search करेंगे आपको यह device देखने को मिल जाएगा दोस्तों आपको simple से type कर देना है fast boot space oem unlock जियां दोस्तों आप जैसी है fast boot oem unlock करके आपके type करके command को run कराएंगे आपके डिवसकों जो boot loader है दोस्तों बहुत है असानी से unlock हो जाने वाला है तो कुछ इस परकार दोस्तों वीडियो वीडियो के सलगा निसे में कमेंच को लाएंगे बिलको न बुले दन्वा थैंक्स वर वाच